हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करते हैं कि बहुत ही अच्छे से होंगे। तो फ्रेंड्स, ये देखिए बादल बने हुए हैं और देखते हैं कि बारिश होती है कि नहीं होती, क्योंकि यहाँ पे बारिश बहुत ही कम हो रही है और बारिश न होने की वजह से हमारे पौधे भी कुछ ख़राब हो गए हैं। और मैं आपको बता दूँ कि ये देखिए बड़े दिन बाद जो है हमारे गार्डन में जो है कुछ नए पौधे आए हैं। नए क्या मतलब कि <laughs> कुछ नए हैं, कुछ पहले थे लेकिन वो गर्मी में ख़राब हो गए हैं। ये देखिए गुलदाउदी है। तो फ्रेंड्स गुलदाउदी भी मैंने ढेर सारे लगाए थे, तो मैंने सोचा कि अब की बार जो है इनकी कटिंग लगाऊंगी, लेकिन इतना तेज़ गर्मी और फिर उसके बाद जो है पानी की कमी, तो गुलदाउदी के प्लांट झुलस गए थे। तो ये देखिए जो टोकरी में पौधे लेकर बेचते हैं ना, उन्हीं से लिया गया है। और ये देखिए इस ये तीस तीस रुपये में मिला है, थोड़ा महंगे दिए हैं क्योंकि फ्रेंड्स अगर हम नर्सरी में जाते हैं तो थोड़ा कम मिल जाता है, लेकिन अब टोकरी में लेके बेचारे बेच रहे हैं तो उन्हें भी तो कुछ फ़ायदा होना चाहिए। तो तीस तीस रुपये में तीन प्लांट गुलदाउदी के लिए हैं और ये भी परमानेंट है और मैं इन्हें लगा दूंगी गमले में और फिर उसके बाद इनमें से कटिंग लगाती रहूँगी ताकि इनके और भी ढेर सारे पौधे तैयार हों। और मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखिए गुड़हल का पौधा है। तो फ्रेंड्स ये प्लांट मैंने नहीं लिया है, डॉक्टर साहब ने लिया है। ये देखिए छोटी छोटी कली है। मेरे यहाँ फ़ोन आया, मैंने जब फ़ोन आया कि प्लांट बिक रहे हैं तो मुझे रहा नहीं गया, मैंने कहा कि ले लीजिए। तो टोकरी में लेकर आए थे ढेर सारे प्लांट। और ये देखिए जो है ये गुच्छों में जो कनेर खिलते हैं ना, वो वही प्लांट है। और इनके पत्तियों के देखिए कलर बड़े ही अच्छे लग रहे हैं। और ये मेरे पास नहीं था फ्रेंड्स, ये मेरे पास नहीं था। और अभी इसमें देखते हैं कि इसमें किस कलर में फूल आते हैं। अभी तो कली लगी है। और मैं आपको दिखा दूं कि ये देखिए कनेर, तो मेरे पास तीनों कलर में कनेर थे, जैसे कि गुलाबी कलर, सफ़ेद कलर और पीला कलर। पीला कलर जो ख़त्म हो गया इस गर्मी में। तो फ्रेंड्स मैंने बोला था कि पीले कलर का होगा तो दीजिएगा, तो अभी तो इसमें कुछ पता पता नहीं है, देखते हैं किस कलर में आता है। और ये देखिए एक जोड़ा है। तो फ्रेंड्स एक जोड़ा भी मेरे पास था लेकिन वो भी ख़राब हो गया। और ये देखिए गुच्छों में कितने प्यारे प्यारे फूल लगे हैं, बहुत ही अच्छे लग रहे हैं, काफ़ी हेल्थी प्लांट है। तो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं ये भी तीस रुपये में, ये भी तीस रुपये रुपये में, ये भी तीस रुपये, यानी कि जितने प्लांट आप देखेंगे सब तीस तीस रुपये में मिला है। और मैं आपको दिखाती हूँ, देखिए ये है अश्वगंधा और ये भी तीस रुपये में मिले हैं फ्रेंड्स। इनके जो फूल होते हैं ना बहुत ही ज़्यादा खुशबूदार होते हैं, बता रहे थे। तो फ्रेंड्स ये मेरे गार्डन में नहीं था इसलिए मैंने इसे भी लिया और इसे भी बहुत ही आसानी से हम लगाएंगे। और ये देखिए रात की रानी, रात की रानी भी मेरे यहाँ थी लेकिन ख़त्म हो गई। इसमें सफ़ेद कलर के फूल आएंगे फ्रेंड्स, बताए हैं। और ये देखिए जो है ये भी जैस्मिन है, इसमें जो है ना पीले कलर के फूल आएँगे बताए थे। तो फ्रेंड्स ये भी तीस रुपये में और ये देखिए, ये बड़ी चांदनी है, ये देखिए, इनके जो पत्तियों के कलर हैं कुछ ऐसे दिख रहे हैं। तो फ्रेंड्स इसमें देखिए एक फूल भी लगा हुआ है। तो छोटी चांदनी मेरे पास है, लेकिन बड़ी चांदनी नहीं थी। और मैं आपको दिखा दूँ कड़ी पत्ता। तो कड़ी पत्ते की बात अगर हम करें तो मेरे पास था, काफ़ी बड़ा था। और कड़ी पत्ते की जो पत्तियाँ थी हम लोग किचन में यूज़ करते हैं। तो फ्रेंड्स वो भी बेकार हो गया। तो देखिए एक कड़ी पत्ते का पौधा भी लिया गया। तो फ्रेंड्स सब तीस तीस रुपये में मिले हैं और ये सब parmanent plant हैं। और मैंने सोचा कि मैं नर्सरी जाऊंगी, लेकिन बस मौसम अच्छा नहीं था, बारिश भी नहीं हो रही थी, पानी की प्रॉब्लम, इसलिए मैं नहीं ले रही थी। लेकिन ये देखिए तो <laughs> टोकरी में लाए थे तो मुझे रहा नहीं गया, मैंने ले लिया। तो फ्रेंड्स ये सब तीस तीस रुपए में है और मैं इन्हें बेल्डन मिट्टी में लगाऊंगी और फिर उसके बाद इन्हें छाँव में रखूँगी और देखते हैं बारिश अगर होती है तो अच्छी बात है, नहीं तो फिर वहीं बाल्टी में पानी भर भर के ला के देना पड़ेगा, क्योंकि इन्हें बचाना ज़रूरी है। और बस यही छोटी सी shopping हुई है और आगे कोशिश करूँगी कि जो विंटर सीज़न के पौधे हैं उन्हें भी लेकर आऊँ। तो फ्रेंड्स हमारी आज की वीडियो आपको कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और हाँ फ्रेंड्स, ये सब parmanent plant हैं और मैं जो है इनकी कटिंग भी लगाने की कोशिश करूँगी ताकि ये मेरे गार्डन में बराबर रहें। तो फ्रेंड्स फिर मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।